एक बार की बात है कुछ साइंटिस्ट ने चंद्रमा के ऊपर रिसर्ज की और पाया की वहाँ हीरों का भंडार है उस भंडार का पता लगाने के लिए उन्होंने चंद्रमा पर एक रॉकेट भेजने की तरकीब बनाई ये बात सबसे चुपानी के लिए उन्होंने शहर से दूर एक गाउं के पास जंगल में अपना कैम्प लगाया रिचर्ड जब तक हम इस रॉकेट को लॉंच ना कर दें हमें ये बात सारी दुनिया से चुपानी होगी अगर किसी को हमारी खोज के बारे में पता चल गया तो उन सारे हीरो पर सरकार अपना कबजा जमालेगी तुम बिल्कुल सही कहते हो ये सिर्फ हमारी खोज है इसलिए उन सारे हीरो पर सिर्फ हमारा हक होना चाहिए तुम फिक्र मत करो, हम शहर से बहुत दूर है, यहां पास में सिर्फ एक छोटा सा गाउं है, और वहां के लोग बहुत ना समझ है, उन्हें कभी हमारी तरकीब के बारे में पता नहीं चलने वाला फिर एक दिन उसी गाउं में रहने वाला ललन किसी काम से शहर जा रहा होता है, तभी उसकी नजर उन साइंटिस्ट के कैम पर पड़ती है, अरे एका है, एकान लोग है, आखिर यह सब यहां क्या चल रहा है, आज से पहले तो कभी ऐसा नहीं देखा, मुझे पता लगाना फिर ललन चुपके से कैम के पास जाता है और कैम में जहांक कर देखता है, वहाँ दो साइंटिस्ट आपस में बातें कर रहे होते हैं, ललन ध्यान से उनकी बातें सुनने लगता है, भाई अगर हमने चंद्रमा पर यह रॉकेट पहुचा दिया, तो यह वहाँ हीरो के अच्छा, तो यही रॉकेट है, जिसे यह लोग चंद्रमा पर भेजने की योजना बना रहा है, वा बेटे ललन, आज तो तेरे हाथ बहुत बड़ी खुप्या जानकारी लग गई है, क्यों ना इसका फाइदा उठाया जाए, मुझे अभी के अभी जाकर कालिया को इसके बारे में बताना होगा, फिर वा भागता हुआ जाता है और सीधा कालिया के घर पहुँच जाता है, कालिया भाई, आज मुझे जो जानकारी मिली है, तुम उसका यकीन नहीं करोगे, क्यों भाई, ऐसा कौन सा खाजाना तुम्हारे हाथ लग गया है, भाई, जंगल के रस् जिसकी कीमत अर्बों में है, लललन भाई, तुमने कोई नशात नहीं कर रखा ना, आज एक ऐसी बहकी-बहकी बात है कर रहे हो, भाई, मुझे पहले ही पता था, तुम मेरी बात तो विश्वास नहीं करोगे, एक काम करो, तुम खुद मेरे साथ चल कर देख लो, कि आखिर वहाँ चल क्या रहा है, फिर ललन और कालिया फिर सी जंगल में बने खुफिया कैम्प के पास पहुच जाते हैं, देख भाई कालिया, अब तो विश्वास हो गया तुम्हें, यह वही कैम्प है, जहां वो साइंटिस्ट रहते हैं, और वो देखो, यह वही राकेट है, जि अगर हमने और इंतजार किया, तो हो सकता है, हमारी हीरो की खुच के बारे में सब को पता चल जाए, हमारा अरवों का नुक्सान हो जाएगा, कालिया ये सारी बातें सुन कर दंग रह जाता है, क्यों भाई कालिया, अब तो तुमने अपने कानों से सुन लिया ना, ये भाई, वो लोग तो अर्वो के हीरो की बात कर रहे हैं। हां भाई, यही छही मोका है, जिन्देगी मैं कुछ कर दिखाने का। तुम कहना क्या चाते हो भाई, या ये बात हम सरकार को जाके बता दें। अरे नहीं नहीं मूर्ख, सारे की ये कराये पे पानी फेरना चाहता है क्या, मेरे पास एक तरकीव है, क्यों न हम चुपके से उस राकेट में जाकर बैठ जाएंगे, जिससे हम भी रॉकेट के साथ साथ चांद पर पहुँच जाएंगे, फिर वहां पहुँच कर सारे हीरो को समेट लेंगे और वापस चुपके से उस रॉकेट में जाकर बैढ जाएंगे और उसी रॉकेट से वापस धर्ती पे आ जाएंगे किसी को कुछ पता नहीं चलेगा भाई तुमने तो पक्का मरने करने जा रहा है इसलिए ये कुछ ही घंटों में वापस आ जाएगा बस हमें सही समय पर उस रॉकेट में बैढ जाना है बस भाई मुझे तो इस तरकीप में बहुत गड़बर लग रही है ये बहुत खतरनाक हो सकता है अरे भाई कुछ गड़बर नहीं होने वाली मेरा विश्वास करो हम आज रात ही चुपके से जाकर उस रॉकेट के अंदर बैढ जाएंगे बाकी तुम मुझे पर छोड़ दो रात होने पर वे दोनों रॉकेट में बैठने के लिए जंगल की ओर चल देते हैं कुछी देर में वे लोग वहां पहुँच जाते हैं चलो भाई कालिया वो रही हमारी मंसिल तुम बस मेरे पीछे पीछे आते जाओ फिर वे दोनों दबे पाउं उस रॉकेट तक जाते हैं और उसका दर्वाजा खोल कर चुपके से उसमें बैठ जाते हैं कुछी देर में वह साइंटेस्ट उस रॉकेट को लॉंच कर देते हैं या भाई पकड़ कर है ना इसकी स्पीड बहुत तेज होती है अरे मर गयरे मुझे तो पहले ही पता था तू मुझे मरवा कर ही छोड़ेगा अरे बचाओ रे यह तो बहुत तेजी से उपर जा रहा है अरे आये लललन भाई मेरी तो सास ही अटक रही है मुझे लगता है मैं मरने वाला हूं यह बगवार मुझे बचाओ कालिया भाई रोना बंद करो और वो देखो नीचे का नजारा कितना खूपसूरत है हमारी पिर्थवी अंतरिक्ष से कितनी सुन्दर दिखाई दे रही है हाँ भाई ललन तुम सही कहते हो ललन भाई ये मुझे क्या हो रहा है कालिया भाई डरो मत इसे गुरत्वा करशन बोलते है हम पिर्थवी के वायू मंडल से बाहर आ गए है इसलिए ये सब हो रहा है तुम घबराओ मत हम कुछी देर में चांद पर पहुँच जाएंगे और चांद की सता पर उतर जाता है वो देखो कालिया भाई हम पहुच गए नीचे देखो चांद दिखाई दे रहा है चलो बाहर चलते हैं बाहर चलते हैं मूर्क ये हमरी पिर्थवी नहीं है जो यूही सेर सपाटे पर निकल जाएंगे चांद पर अक्सिजन नहीं होती इसकूल में नहीं पढ़ा क्या ओहो कालिया भाई ये तो मैं भूल ही गया था वो देखो वहाँ दो हेलमट पढ़े हुए हैं अगर हम वो पहन ले तो हमें अक्सिजन मिल जाएगी फिर वे दोनों वो हेलमट पहन लेते हैं और रॉकेट का दर्वाजा खोल कर बाहर निकल जाते हैं वे दोनों भाग कर जाते हैं और सारे हीरों को एक थैले में भढ़ने लगते हैं अरे बाबा मैं तो अरब पती बन गया आज तो मज़ा ही आ गया तभी चंद्रमा की मुट्टी में से डरावनी डरावनी आवाजे आने लगती हैं अरे लगन भाई पे आवाजे तो कुछ जानी पहचानी से लगती है तभी एक चुढायल लिटी के धेर में से बाहर निकलाती है अरे मर गए रे ये तो चुढायल है ितने चंद्रमा पर भी हमारा पीछा नहीं छोड़ा अरे मर गए रे भागो अरे भागो अपनी जान बचा के भागो कालिया भाई मेरे लिए रुको अरे मर गए रहे, यह चुड़ायल यहां कहां से आ गई, अरे साइंटिस्टों तुम्हारा नास मीटे, तुम्हें इतने छटे छटे हीरे दिखाई दे गए, लेकिन इतनी बड़ी चुड़ायल क्यों नहीं दिखी, फिर भी सारे हीरों को वहीं छोड़ कर वहां से भाग जात हम तो आपके कितने नजदीक आ गए हैं, अब तो हमारी मदद के लिए आ जाओ, अरे मर गए रहे, मैंने तो पहले ही कहा था, यह बहुत खतरनाक तरकीब है, लेकिन तुम्हें हीरों का लालच खाए जा रहा था, कालिया भाई मुझे क्या पता था, यह चुड़ायल चंद से उड़ जाता है, और वापस धर्ती की ओर बढ़ने लगता है, अरे वो देखो कालिया भाई, हम बज गए, बस थोड़ी देर में यह राकेट वापस धर्ती पर पहुँच जाएगा, यह भगवान तेरा लाक लाक शुक्र है, थोड़ी ही देर में वे लोग वापस धर्ती पर पहुच जाते हैं, फिर जैसे ही वे लोग राकेट से बाहर आते हैं, वे साइंटिस्ट उन्हें पकड़ लेते हैं, बाई साब हमें माफ कर दो, हम गलती से आपके राकेट में बैट गए थे, हमें लगा यह एक जूला है, लेकिन यह तो हमें उड़ा कर चंद्रमा पर साइंटिस्ट भाई, वहां हमें बहुत सारे हीरो का भंडार मिला, साइंटिस्ट यह सुनकर खुश हो जाते हैं, देखा डॉक्टर कुमार, मैंने आपसे कहा था न, चंद्रमा पर हीरो का भंडार चुपा हुआ है, भाई कालिया, अपनी अम्मा के बारे में भी तो लेकिन तभी अचानक से एक चुडैल वहां आ गई, वो जरूर उन हीरो की रखवाली कर रही है, उसकी वज़ा से हम एक भी हीरा अपने साथ नहीं ला पाए, बस किसी तरह अपनी जान बचा के वहां से भाग आए, वो कोई चुडैल नहीं, बलकि कोई एलियन होगा, पता नहीं साइन्टिस्ट भाई, हमें तो बस इतना पता है, कि हम आज बाल बाल बच गए, अब तुम्हें हमारा एक काम करना होगा, तुम्हें फिर से चान्द पर जाना होगा, और वो हीरे महां से लेने होंगे, तेरा नास मीटे साइन्टिस्ट, हमें फिर से मौत के मूं में थाकेल रहा है, मैं कहीं नहीं जाने वाला, तुमसे पूछ कौन रहा है, हम तो तुम्हें बता रहे हैं, फिर सारे साइन्टिस्ट मिल कर ललन और कनहिया को फिर से उस रॉकेट में चढ़ा देते हैं, और रॉकेट को चंद्रमा की ओर रवाना कर देते हैं, यहां से कूद के मरना चाहते हो क्या, चुक चाप बैठे रहे हो, चुड़ी ही तेल में वे लोपिर से चांद पर पहुच जाते हैं, वह चुड़ायल वही उनका इंतजार कर रही होती है, राजा जी, आप वापिस आ गए, मैं कबसे आपका इंतजार कर रही थी, जरा बाह अगर आप इसका भाग दो देखना चाहते हैं, तो कमेंट में जरूर बताईएगा